Hello everyone, welcome to my channel physics by Neetu. हमने अपने लास्ट वाले लेक्चर में Work Energy Theorem के बारे में डिस्कस किया था। Today we will discuss some important numericals related to Work Energy Theorem. देखो, ये वाला टॉपिक Work Energy Theorem बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने वो वाला वीडियो वॉच नहीं किया है लास्ट वाला, तो आप प्लीज़ देख लेना, because इस टॉपिक से मैक्सिमम एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेते हैं और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हम आज वन या टू numerical डिस्कस कर लेंगे। देखो, फर्स्ट वन है, a particle of mass 0.5 KG travels in a straight line with a velocity v equal to 5 x की पावर five by two metre per second. कोई पार्टिकल है जिसका मास आपको गिवन है, वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रहा है with this much velocity. How much work is done by the net force during the displacement from x equal to 0 to x equal to 2 metre. आपको वर्क डन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। देखो, जब भी वर्क डन के क्वेश्चन आएंगे तो वर्क डन का फॉर्मूला क्या होता है? Force into displacement. अब देखो, इस वाले क्वेश्चन में आपको कैसे पता चलेगा कि आपको Work Energy Theorem अप्लाई करनी है? Because देखो ना तो यहाँ पे फोर्स की वैल्यू गिवन नहीं है यहाँ पे, it means work done का वो वाला फॉर्मूला फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट वो तो हम यूज नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे? Work Energy Theorem. देखो, सबसे पहले आपको गिवन क्या क्या है। देखो हेयर आपको क्या गिवन है, पहले m की वैल्यू गिवन है 0.5 केजी, ठीक है। और आपको क्या गिवन है यहाँ पे, वेलोसिटी की वैल्यू गिवन है, v equal to किसके बराबर है, फाइव एक्स की पावर फाइव बाय टू, ठीक है। ये आपको वेलोसिटी गिवन है मीटर पर सेकेंड। और आपको क्या फाइंड आउट करना है, वर्क डन की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, देखो Work Energy Theorem, उसके लिए हमें क्या चाहिए होगा, final velocity and initial velocity, है ना। तो देखो अभी हम अगर यहाँ पे जब when x की वैल्यू कितनी है, x इक्वल टू जब जीरो था, है ना, तब जो आपके पास वेलोसिटी होगी वो क्या होगी, v initial when x equal to zero. तो v में, v वाली वेलोसिटी में आपने x की वैल्यू क्या पुट करनी है, जीरो। जब x की वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो जो v initial है उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। x की वैल्यू जीरो है तो ये सब क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। इस तरह से आप इनिशियल वेलोसिटी फाइंड आउट कर लोगे। And when x equal to कहां तक पूछा है, टू मीटर। जब टू होगी x की वैल्यू तो वेलोसिटी की वैल्यू कौन सी होगी, फाइनल वेलोसिटी होगी वो, ठीक है। तो x की वैल्यू टू पुट कर दो यहाँ पे, फाइव x की जगह टू पुट करेंगे, उसकी पावर फाइव बाई टू, ये आ जाएगी v final. क्लियर हो रहा है आपको ये, ठीक। ये वाली चीज आपको गिवन थी, x equal to zero to x, x equal to two metre तक हमें फाइंड आउट करनी थी, है ना। ओके, अब देखो हम यहाँ क्या यूज करेंगे, यूजिंग।
Work energy theorem, work energy theorem करेंगे। अब देखो Work Energy Theorem क्या कहती है, work done by all the forces. आप यहाँ पे राइट डाउन कर सकते हो ऑल द फोर्सेस भी, ठीक है। Work done by all the forces equal to किसके बराबर होता है, change in kinetic energy, change in kinetic energy means W किसके बराबर है, डेल्टा के के। Change in kinetic energy means kinetic energy final minus kinetic energy initial, ये वाला फॉर्मूला आ रहा है, है ना। देखो अब यहाँ पे हम इसको इस तरह से भी राइट डाउन कर सकते हैं, काइनेटिक एनर्जी फाइनल, इसे हम किस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं, half M V final, final velocity इसका square minus initial kinetic energy, half M V initial velocity इसका स्क्वायर, इस तरह से, ठीक। अब देखो इसको सिंप्लीफाई फॉर्म में लिखना है थोड़ा सिंपल करके, तो वन बाई टू एम क्या आपके पास कॉमन और अंदर क्या रह जाएगा V final square minus initial velocity का स्क्वायर, ऐसे भी राइट डाउन कर सकते हैं। हाफ एम क्या है कॉमन है, इस तरह से ये वाली चीज आपको फाइंड आउट करनी है अब, क्लियर। देखो ये चीज मैंने यहाँ राइट डाउन कर ली, W equal to half M V final का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल का स्क्वायर, ठीक है। मास की वैल्यू आपको गिवन थी 0.5, हमने पुट कर ली, और वी फाइनल की वैल्यू क्या थी 5, 2 की पावर फाइव बाई टू, ये थी आपके पास वी फाइनल। देखो ये वाली चीज, इसका स्क्वायर करना है, ठीक है। तो देखो ये आपने ध्यान से करना है थोड़ा सा, इस पूरे का स्क्वायर होगा, ठीक है, minus V initial, V initial की वैल्यू क्या थी 0, है ना, तो उसका स्क्वायर, उसका स्क्वायर हो गया 0 ही, क्लियर। अब देखो हम इसको सॉल्व करेंगे, यहाँ क्या आ गया देखो वन बाई टू, और यहाँ पे अगर हम डेसिमल हटा दें तो फाइव डिवाइडेड बाय टेन, ऐसे राइट डाउन कर सकते हैं, क्लियर। अब अंदर देखो हम सॉल्व करेंगे तो कैसे आएगा, देखो 5 का स्क्वायर, इस पूरे का स्क्वायर है, 5 का स्क्वायर हो जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, क्लियर है यहाँ पे। अब 2 की पावर फाइव बाई टू, इसका भी स्क्वायर करना है, ठीक है। ये देखो आपके पास सॉल्व करके आएगा 2 की पावर 5 और माइनस जीरो, माइनस जीरो तो मतलब यहाँ पे कुछ नहीं है, सिंपल इतनी चीज है। देखो अभी ये वाली चीज कैसे आई, देखो मैं आपको ये यहाँ पे सेपरेटली थोड़ा बता दूं। देखो 2 की पावर क्या कह रहे हैं हम, 2 की पावर जो फाइव बाई टू है, ठीक है, ये तो आपको पता लग गया ना। ये देखो फाइव, फाइव को हमने 2 बार मल्टीप्लाई किया तो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब 2 की पावर फाइव बाई टू इसको भी क्या करेंगे, 2 टाइम्स करेंगे, ठीक है। तो 2 की power five by two multiply by क्या आएगा, 2 की पावर फाइव बाई टू, इस तरह से करेंगे हम, ठीक है। अब देखो बेस सेम है, बेस सेम है तो देखो यहाँ क्या आ जाएगा फाइव बाई टू प्लस इनकी पावर क्या हो जाती है, ऐड हो जाती है, इस तरह से, क्लियर? ओके, अब देखो टू की पावर ये ऐड हो जा रही है तो फाइव फाइव कितना हो गया, टेन डिवाइडेड बाय टू, टू से ये कैंसिल आउट हो गया, क्या बच गया, फाइव टू ज़ा टेन, टू की पावर फाइव, तो ये सॉल्व करके कितना आ गया देखो टू की पावर फाइव। इसलिए हमने इस चीज को देखो, इस चीज को हम इस तरह से राइट डाउन कर सकते हैं। क्लियर हुआ ये चीज, है ना। फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, ये चीज तो समझ आती है। टू की पावर फाइव बाई टू, ठीक है, इसका भी स्क्वायर करना है तो टू की power five by two multiply by two की power five by two, base same है, ये दोनों ऐड हो जाते हैं, तो इसकी पावर ये आ गई वैल्यू टू की पावर फाइव, तो ये आ गया इधर देखो सॉल्व करके। क्लियर हुआ आपको ये वाली चीज, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या आ गया, अब देखो one by two multiply by five divided by ten और मल्टीप्लाई बाय क्या हो गया ट्वेंटी फाइव, हमने ब्रैकेट्स ओपन कर ली और मल्टीप्लाई बाय टू को फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे, है ना, तो कितना आता है थर्टी टू। क्लियर हो गया यहाँ तक सब कुछ? ओके, अब देखो किस तरह से जाएगा ये, टू से ये चला गया, ठीक है, और उसके बाद फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन और टू इससे चला गया, एट टू ज़ा सिक्सटीन, तो ये सॉल्व करके आपके पास आ जाएगा। देखो ये जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा टू हंड्रेड जूल्स। तो जो आपके पास वर्क डन की वैल्यू आ गई वो क्या आ गई, टू हंड्रेड जूल्स। यही चीज़ तो आपको फाइंड आउट करनी थी, इस तरह से फाइंड आउट किया हमने वर्क डन की वैल्यू। क्लियर हुआ आपको ये क्वेश्चन? देखो क्या था इस क्वेश्चन में, हमें मास की वैल्यू गिवन थी, वेलोसिटी की वैल्यू गिवन थी, हमें we initial find out किया और we final, है ना, और Work Energy Theorem का यूज करके हमने वर्क डन की वैल्यू फाइंड आउट कर ली। देखो हम नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहे हैं। A body of mass 1 kg is acted by some forces such that its displacement is given by. Mass आपको गिवन है बॉडी का और अब इस बार आपको डिस्प्लेसमेंट गिवन है। Find the work done by all the forces in 0 to 2 second. ठीक है, देखो इस वाले क्वेश्चन में भी कैसे पता चलेगा Work, Work Energy Theorem लगानी है, फोर्स की वैल्यू आपको गिवन नहीं है, है ना, बट डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू गिवन है। हम्म, पर हमें क्या चाहिए होती है, हमें तो वेलोसिटी की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, तभी काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू हम फाइंड आउट कर सकते हैं, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो डिस्प्लेसमेंट से हम सबसे पहले क्या वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, वेलोसिटी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। ठीक है, तो देखो v की वैल्यू क्या होती है हमें पास, देखो यहाँ पे हमारे पास गिवन क्या है, s की वैल्यू गिवन है। S क्या है आपके पास, three t square minus two t plus five. ठीक है, सबसे पहले हम वेलोसिटी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। वेलोसिटी की वैल्यू क्या होती है, D S displace, rate of change of displacement, D S divided by D T. ठीक है, तो इसकी, इसकी हमें डिफ्रेंशिएशन करनी पड़ेगी विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो देखो किस तरह से होती है, थ्री टी स्क्वायर, इसकी डिफ्रेंशिएशन क्या होती है, टू टी, टू टी, इस तरह से माइनस, और यहाँ पे क्या होगी डिफ्रेंशिएशन इसकी, देखो माइनस टू और इसकी तो वन आ जाएगी, माइनस टू, कांस्टेंट टर्म की इसकी जीरो, इस तरह से हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो देखो वेलोसिटी की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, थ्री टू ज़ा सिक्स टी माइनस टू, ये आ गई आपके पास वेलोसिटी की वैल्यू, ठीक है। अब तो इजी है, अब हमें क्या निकालना है, V initial and V final when t equal to, देखो व्हेन टी कितना है जीरो के बराबर, तो वी इनिशियल की वैल्यू क्या आ जाएगी, टी की जगह जीरो पुट करेंगे, ये जीरो हो गया, वी इनिशियल की वैल्यू क्या आ गई माइनस टू, और व्हेन टी इक्वल टू किसके बराबर है, when t equal to two second, two के बराबर है, तो वी फाइनल की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, टी की वैल्यू टू पुट कर दो, ठीक है, टू की देखो सिक्स इंटू टू पुट करेंगे माइनस टू, तो क्या आ गया twelve minus two means ten आ गया आपके पास, ठीक है। We final ten आ गई, वी इनिशियल आपके पास ये आ गई। अब तो इजी है, अब हमें क्या यूज करना है, by using, by using work energy theorem, work energy theorem, ठीक है। Work energy theorem क्या कहती है, work done by all the forces किसके बराबर होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर, है ना। Change in kinetic energy means half m V final का square minus half m V initial का स्क्वायर, यही चीज है, है ना। तो यहाँ से क्या आ गया आपके पास, वर्क डन किसके बराबर आ गया, हाफ एम हम बाहर ले लेंगे, वी फाइनल का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल का स्क्वायर। अब देखो ये वैल्यूज पुट कर लो, इक्वल टू किसके बराबर होगा, हाफ एम के कितना है वन के जी multiply by one, V final, V final कितना आपके पास टेन, टेन का स्क्वायर माइनस वी इनिशियल कितना है माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। तो यहाँ पे वर्क डन की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, देखो जब इसको सॉल्व करेंगे one by two multiply by one, one by two ही रहेगा, ठीक है। और अंदर क्या आ गया आपके पास, टेन का स्क्वायर मीन्स हंड्रेड आ जाएगा, ten multiply by ten minus minus two का स्क्वायर टू टू ज़ा फोर, है ना। तो यहाँ क्या आ गया माइनस फोर, इस तरह से। और इसको सॉल्व करेंगे तो वन बाई टू, हंड्रेड में से फोर के कितने रह गए नाइन्टी सिक्स, इससे ये चीज़ कैंसिल आउट होगी, फोर टू ज़ा एट और एट टू ज़ा सिक्सटी, फोर्टी एट, है ना। तो यहाँ पे क्या आ गया आपके पास फोर्टी एट जूल्स। तो वर्क डन की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास फोर्टी एट जूल्स। यही वर्क डन आपको फाइंड आउट करना था। देखो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, क्लियर है? इसमें क्या था आपको डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू गिवन थी, है ना, हमने वहाँ से वेलोसिटी निकाल दी उसको डिफ्रेंशिएट करके, और वी इनिशियल और वी फाइनल की वैल्यू फाइंड आउट कर ली, और जो work done by all the forces होता है वो किसके बराबर होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, ये फॉर्मूला यूज किया और वर्क डन की वैल्यू फाइंड आउट कर ली हमने। ठीक है, आई थिंक देखो आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट वाले लेक्चर में एक दो numerical और डिस्कस कर लेंगे। Okay, thank you.